वीडियो, relativity में भी जो हम लोगों ने पिछले वीडियो हमारे पास है जिसमें की revision part किया है तो कुछ theoretical portion वहाँ पर रह गया था तो एक बहुत ही छोटा सा short वीडियो है यह आपके लिए जिसमें हम वो जो बच्चे कुछ theoretical part है उनको भी cover करते हैं then in the last part we will discuss the numerical only एक relation पूछायाता है कि e square is equal to p square c square m not square c k power 4 इसको proof करिए basically यह एक energy momentum relation है relativity का energy momentum relation है और काफे important role है इसका तो जैसे यहाँ पर देखो हमें मालूम है कि e is equal to mc square अभी हम इसको derive भी करेंगे e is equal to mc square energy mass equivalence relation इसको derive करेंगे तो अभी आप समझे कि e is equal to mc square एक relation है जिसको कि हम relativity में use करते हैं तो हमें जो proof करना है e square is equal to p square c square m not square c k power 4 तो आप p square को इस तरफ ले आइए तो आपके पास term आजाएगा e square minus p square c square यह term आ गया अब यहाँ पर e की value आप रख देजिए mc को whole square रहेगा उसके बाद p जो होता है वो mv होता है m mass into velocity तो आपने m into v कर दिया m into v कर दिया ठीके तो sorry यह ऐसे आप कर दिया p square है न तो इसको आपने m into v का whole square कर दिया तो अब आपके पास क्या बचेगा तो यहाँ पर आपके पास हो गया m square c k power 4 और पी हो गया m square c square sorry v square m square c k power 4 m square c square v square यह आपके पास value आ गई mass variation relation हमारे पास already है कि जो moving mass होता है m जो rest mass होता है m not इसमें एक सिधा सा relation है यहाँ पर अब आप क्या करेंगे इस equation में जो equation number one मालने इस equation में जहाँ जहाँ m लिखा है वहाँ पर आप इसकी value उठा करके रख दीजिए तो जैसे आप इसकी value रखोगे थोड़ा से correction में यहाँ पर कर दे रहा हूं तो यहाँ पर आपने m की value रखी तो m² यहाँ पर रहेगा m² यहां रहेगा आप देखो यहाँ पर जाएगा तो m0² हो जाएगा इसकी वज़़े से और अंडर रूर हट जाएगा C की पावर 4 है, यहाँ पर M not square रहेगा, C square रहेगा, V, V square यहाँ पर आपके पास रहेगा, अब आप क्या करिए, यहाँ से M not square C square common लिजे, यहाँ से M not C square common लिजे, और यह 1 upon 1 minus V square C square तो यहाँ से common आही जाएगा, जैसे आप रखोगे, तो इस पहले section से आपके पास C square बचेग तो C square minus V square यहाँ पर बच रहा है, अगर आप इसको थोड़ा सा normally, मतलब थोड़ा सा solve करोगे, तो M not square C square है, C minus V square यहाँ पर है, और इसको अगर आप ऐसे लिखोगे, ऐसा कुछ है, 1 minus V square by C square, इसको लिज सकते हो, C square common होगे, तो C square V square इस तरह से, तो C square V square यह से पुड़ा और 4, तो यह हमारे पास total relation बन जाएगा, जो की के हमें प्रूफ करना था, यह हमारा main objective था, चलिए, अब अगर देखें, velocity addition theorem, इसके बारे में हमें बात की थी आप से पिछले बार की, हम velocity addition theorem को जल्दी से पढ़ लेते हैं, velocity addition theorem में बड़ा है special case है, Einstein की इस theory का, यहाँ तीन आपके पास कोई observer है, S, जो रुका हुआ है, stationary observer है, तो इसके सारे measurement बीना dash quantity होंगे, XYZ के form में होंगे, UX, तो अब XYZ के form में है, एक दूसरा observer है, जो की S के respect में V velocity से move कर रहा है, और V मान लो, of the order of C हैने relativistic velocity है, तो इस पर relativity की theory apply करेगी, normal Newton mechanics की theory apply नहीं होगी, अब आप imagine करो कोई bullet है, high speed bullet, वो भी relativistic velocity से move कर रही है, और ये बहुत तेजी से गुजरती हुई जा रही है, दोनों observer के बगल से, तो जब वो रुके हुए observer के बगल से गुजरी, तो रुके हुए observer ने उसके velocity UX ना पी, X क्योंकि X direction में bullet जा रही है, जब वो चलते हुए observer, जो V velocity चल रहा था observer, जब उसके बगल से bullet गुजरी, तो उस observer ने, चलते हुए observer ने, उस चलती हुए bullet की velocity UX डैस मानी, डैस लगाया, चुकि एक moving observer ने उस bullet की velocity को ना पा है, तो अब हमारे पास तीन तरह की velocity है, velocity of moving observer with respect to S, S डैस की velocity S के respect में, velocity of bullet calculated by S, रुके हुए observer ने, जो bullet की velocity ना पी है UX, फिर velocity of bullet measured by observer in S, चलते हुए observer ने, जो bullet की velocity ना पी है, UX डैस, अब यह तीनों तरह की velocity है, V, UX और UX डैस, यह आपस में कैसे जुड़ी होती है, इनको जोडने वज़े रिलेशन है, उस वी को हम velocity addition, theorem, velocity addition, relation कहते हैं, तो यह कहता है, UX, यानि की stationary observer के द्वारा ना पी गई ब velocity के बराबर नहीं होगी, अगर UX, UX डैस, इक्वल होता है, तो हमके दोनों बराबर velocity ना पर है, नहीं, यह formula आता है, जहां कि उस moving observer की velocity का भी roll आ रहा है, अगर हमने यहां left side में UX रखा है, right side में UX डैस रखा है, अगर आप इसको उलटना चाहते हो, left side में UX डैस लाना चाहत तो आपको इस तरह से minus sign को UX करना पड़े, derivation में यह सब आता है, अब इस formula का, इस velocity addition theorem का UX क्या है, बहुत अच्छा सा UX आप देखिए, हम लोगों ने पढ़ा था कि theory of relativity जो Einstein ने propose की थे, उसमें 2 postulate माने थे, special theory of relativity के लिए 2 postulate उनोंने बताये थे, एक postulate कहता है कि all the laws of physics are same in every inertial frame of reference, ठीक है, हभी तरह की inertial frame of reference में हमाई physics के नियम नहीं बदलेंगे, numerical quantity change हो रही है, वो सब तो ठीक है, वो सब data change हो रहा होगा, बट जो law of physics हैं, वो नहीं change होगा, ऐसा नहीं होगा कि वहाँ पर law of conservation of linear momentum किसी और तरह किस लिखा जाएगा, या वो follow ही नहीं होगा, ऐसा है, वो ऐसी चीज है, उसको आप चाहे रुक करके ना पो, चाहे चलते हुए ना पो, आपको C ही मिलेगा, यहां तक कि अगर light आपकी तरफ आ रही है, और आप light की तरफ जा रहे हो, light की velocity से ही जा रहे हो, मतलब ज़र से light आ रहे है, C velocity से, आप जा रहे हो C velocity से, जब दोनों क्रॉस करते हैं, तो हम एक दूसरे की गति को add होता हुआ मानेगा, महसूस करते हैं, मतलब हमें 70 नहीं पता चलेगा, हमें लगयागा सामने वाला 120 की speed से भाग गया, उसको भी लगया कि यह वाला 120 की speed से भाग गया, ऐसा आप लोग अभी देखते होंगे, train यातरा कर रहे ह कोई बगल से opposite direction से आती हुए train जब गुजरती है, तो बहुत high speed में चलती हुए महसूस होती है, वहाँ पर तो काम कर रहा है logic, लेकिन light case में logic काम नहीं करता, तो यह principle of consistency है light के साथ में, तो उसको कैसे proof किया गया, सुनने बड़ा ही वो असंभव सा लगता है, बट इस चीज को Einstein ने इस relation से proof किया था, तो हमाँ पास question आता है कि validate the second postulate of theory of relativity by velocity addition theorem, Einstein की जो second postulate है, कि velocity of light is independent of the state of the observer, whether it is in rest or is in moving, तो show that, और दूसरा question है, so that no signal can travel faster than the velocity of light, दो चीचे में प्रूफ करने है, एक तो यह है कि principle of consistency, यहाँ पर प्रूफ करना है, observer से कोई rest महसूस मतलब कोई आसर नहीं पड़ता है, दूसरा है कि कोई भी signal velocity of light से तेज नहीं चल सकता है, तो ऐसा करने के लिए हम क्या कहें, माल लीजी है, हमारे पास एक observer है, जो कि C velocities चल लाहा है, हाला कि यह संभव नहीं है, लकि माल ने, just suppose for a moment हम कह लें, तो वो C velocity से चल रहा है, तो एक light beam है, passes nearby this moving observer, and the observer calculated the velocity of light as ux-c, तो एक व्यक्ति है, जो C velocity से जा रहा है, उसके बगल से एक light गुजरी है, तो उस light की velocity, उस C velocity से चलने वाले observer ने C major की है, suppose, तो चलता हूँ observer इस light की velocity को C major कर रहा है, अब आप सोच रहे इंसान जो की C velocity से चल रहा था, उसने जब इस velocity of light को C major किया, तो रुके हुए इंसान ने कितनी major किया होगा, कैदे से तो normal sense हमारे कहते हैं कि ज्यादा velocity उसको महसूस हुई होगी है, तो अब कितनी हुई होगी, इसको calculate करने के लिए, stationary observer को क्या velocity महसूस होगी, इसके लिए ह यह formula है, तो हमने V जो है, observer की velocity C मानी है, तो V C माना है आपने, उस observer ने जब light को ना पा उसके velocity तो उसने UX' भी C निकाला, तो यह सारी value आप रख दो यहाँ पर, UX' की जगापर C रख दो, V की जगापर C रख दोगे, तो इसको solve करोगे, तो आप देखो कि cancel होकर के, UX की value भी C ही आ रही, इसका मतलब है कि stationary observer भी, stationary observer भी यहाँ पर velocity C ही major कर रहा है, तो यानि कि उस light की velocity को moving observer ने भी C ही major किया, और stationary observer ने भी C ही major किया, यानि इस बात तो कोई असर ही नहीं पढ़ रहा है, कि velocity of light कैसे ना पी जा रही है, वो रुके हुए अवस्था में ना पी जा रही रुके हुए observer के दौरा ना पी जा रही है, चलते हुए observer के दौरा ना पी जा रही है, तो यह यह चीज़ बताती है कि velocity of light is independent of the state of observer, so velocity of light remains C, independent of the state of the observer, whether it is in moving state or in the rest state, यह है second postulate का, अब हम देखे हैं कि addition of velocity, जब हमने यहाँ पर देखा, जब C में C जोड दिया, उसके बाद भी overall velocity C ही आई, इसका मतलब है कि C ऐसा लग रहा है कि अपर limit है, आप इसमें जोड भी रहे हैं, तो यहाँ पर आपने numerator में C प्लस C कर दिया, तो हम उमीद कर रहे हैं कि हम C से ज़्यादा velocity की बात सोच रहे हैं, लेकि फिर denominator कुछ ऐसा adjust करता है अपने आपको, कि overall value C की limit को cross नहीं कर पाती, तो यह इस तरह से हमें बता रहा है कि addition of velocity of light produces velocity of light, addition होने के बाद भी C में C जोड दिया, तब इस formula ने ultimate result C ही निकाला, तो इसका मतलब है कि no signal may travel faster than the velocity of light, तो this is the, this is how we prove this, okay, एक student है, जिन्होंने comment किया था कि mass variation relation साइद अभी हमारे उनको नहीं समझ में आया है, या वो नहीं पा रहा है वीडियो में, या साइद मैंने नहीं बनाया है, तो इसको मैं यहाँ पर discuss कर देता हूं, mass variation relation असल में E is equal to MC square जो formula है, उसको उसकी proving है, कैसे इसको हम proof करते हैं और यह कुछ सबसे मसहूर formula में 1 है, E is equal to MC square formula, तो classical mechanics में हम क्या देखते हैं, newtonian mechanics में हम mass को एक constant मानते हैं, इस तक मैंने पिछली बार बताया था, mass, length, time वी सारी चीज़ें महाँ पर constant मानी जाती हैं, MLT जो basic unit होते हैं, time और mass खास तोर पर, तो mass को हम एक constant मानते हैं, लेकि तो वहाँ पर हमारे पास mass variation का relation है, चली, newton mechanics की बात करते हैं, तो newton को law कहता है कि rate of change of momentum gives the force, ठीक है, dp by dt mv है, अब कोई वस्त है, कोई object है, move कर रहा है, अमालों हमने इसको, उस पर work done किया, तो अगर हम work done करेंगे, तो उसके kinetic energy बदलावाएगा, तो the change in the kinetic energy equals to the work done, this is the famous work energy theorem, तो work energy theorem की हिसाब से, अगर हम change in kinetic energy d e k कह रहे हैं, तो वो उस पर जो work हुआ है, उस x displacement करने में, force f की presence में, उसके बराबर होगा, तो यह हमारे पास work done है, यह हमारे पास change in the kinetic energy है, अब force हमने क्या लिया है, d by dt of mv, तो आपने d by dt of mv कर दिया, इस dx ले लिया, अब आप क देखें, यहां पर जब Newton के समय में, अगर mass को हम constant मानें, उनके हिसाब से, तो जैसे ही आप d of mv करोगे, तो यह हो जाएगा, m constant हो जाएगा, और dv हो जाएगा, तो mass को constant मान लिया, आपने तो बाहर निकलाएगा, लेकिन mass तो vary करता है, तो अगर mass vary करता है, तो हमारे पास mass भी variable है, और velocity भी variable है, तो ऐसी सिति में हम product rule लगाएंगे, तो m into dv लिखोगे, और फिर v into dm लिखोगे, यही वो चीज थी जहां Newton ने mass को constant करके जैसे बाहर निकाला था, तो वो f is equal to ma formula पे पहुँच गये थे, लेकिन Einstein ने mass को variable दिखाया था, तो अब वो mass को भी differentiate कर रहे थे, तो mass into dv, v into dm, ओके, तो अब आपके पास v multiply कर दो, तो mv dv हो जाएगा, v square dm हो जाएगा, simply अपने multiply कर दिए, अब आप यहाँ पर रुख जाते है, question number 1 के रूप में, अब हम आते है, mass variation relation पर, तो mass variation relation ही कहता है, कि the moving mass is equal to m not time under root 1 minus v square or c square, square कर दीजिए, square कर रहे, cross multiply क करके देखी का, तो आप यहाँ पर, numerator, denominator को cross product ले करके, आपके पास m square, c square, m square, v square, m not square, c square आजाएगा, right side देखो, rest mass हम ऐसा constant होता है, velocity of light constant होती है, तो right side असल में क्या है, एक constant है, m not b constant है, c b constant, लेकर left side में क्या है, m square, c square, m is the moving mass, जो के velocity के साथ change हो रहा है, तो यह variable है, हम क्या करें, इस equation को differentiate कर दें, differentiate करोगे, तो आपका m square हो जाएगा, 2m dm c square, यहाँ पर दोनों variable है, तो एक बार m को differentiate किए, 2m dm, v square as it is रहेगा, ठीके, उसके बाद फिर आप इसको differentiate करेंगे, तो m square रहा करके, 2v dv रहेगा, अब आप यहाँ पर थोड़ा सा algebra करिए, देख है, तो c square dm, v square dm, mv dv हो जाएगा, एक तरह भेज दें, c square dm, mv dv, v square dm, equation number 2, equation number 1 का जो right side है, mv dv, v square dm, और यहाँ पर देखे, mv dv, v square dm, right side दोनों के same है, तो equation number 1 और 2 को compare करेंगे, तो हम देखेंगे, उनके left side में बराबर हो जाएगे, अब left side में क्या है, d ek, change in the kinetic energy, right side में c square dm, अब क्या था, शुरू सुरू में जब object रुका हुआ था, जब object रुका हुआ था, तो उसकी kinetic energy कितनी थी, kinetic energy थी हमारी 0, तो उसमें उसका mass कितना था, उसमें उसका mass, उसके rest mass के बराबर था, चलना सुरू करता है, किसी kinetic energy, ek तक पहुंसता है, तो उसका mass क्य क्या हो जाता है, m0 से बढ़ करके m हो जाता है, तो अगर हम इस equation को integrate करना चाहें, तो kinetic energy को lower limit 0 होगी, शुरू आत में 0 थी, फिर kinetic energy बढ़ के e के तक हो गई, और mass रू में m0 था, और फिर बढ़ करके m तक हो गया, c square तो constant से बाहर निकाल दो कर dm को integrate करोगे, तो अब आप क करोगे, तो dm का integration हो जाएगा, यह ऐसा कुछ हो जाएगा, c square m0 m, dm, तो यह हो जाएगा, c square limit m, lower limit m, lower limit m, अपर limit m, जैसे आप इसको limit put करोगे, तो e के बराबर हो जाएगा, c square m0 m, okay, this is how we get the, कुछ final relation हमारे पास इस तरह साना सुरू हो जाएगे, अब Einstein ने फर्दर भी हाँ पर कहा, कि जब कोई object rest में होता है, तो उसके साथ उसकी rest mass energy होती, e0 is equal to m0 c square, हो सकता है कई बार आप लोगों ने कहा, सुना हो, कहीं पढ़ा हो, कि जो e बराबर mc square है, इस formula का derivation नहीं होता है, यह Einstein के दिमाग की उपज थी, इसमें थोड़ा सा correction है, Einstein के दिमाग की उ हो चाहता है, कि rest mass की वजए से हर system के पास एक energy होती, जो e0 होगी, और e0 m0 c square के बराबर होगी, तो अब आपने उन्होंने e0 की वज़ों रखी, तो अब क्या हो सकता है, kinetic energy हमारे पास यह है, यह हमारी kinetic energy है, kinetic energy और rest mass energy को जोड़ दोगे, गर आप, तो आप total energy पाओगे, total energy क हम e कह रहे है, तो आपने kinetic energy रखा c square, m minus m0, rest mass energy m0 c square, और जब आप जो cancel करोगे, देखोगे, तो आपके पास e is equal to mc square आजाएगा, which is the mass energy equivalence, तो e is equal to mc square का तो derivation आप यहाँ पर देख रहे हो, लेकिन इसका कोई derivation नहीं है, इस सीच को Einstein ने खुझ से, suppose किया था, mass के साथ property, mass के साथ energy को equivalent करके नहीं माना था, so this is the energy mass equivalence relation, so this is all about the theoretical part of the relativity, in the next session, we will discuss the numericals of this whole relativity, okay, till then have a nice day and take care of yourself, bye-bye.